बाजार की गलियों में जहां रात का अंधकार खुले खिड़कियों में छिपता था, वहां एक छोटी सी दुकान थी, भूतिया अंडरवर्ल्ड के नाम से मशहूर। वहां का माहौल ठंडा और डरावना था, लेकिन एक जज्बाती युवक, आर्यन, ने अपनी कुर्सी को सवार करने का निर्णय किया। दुकान में घुसते ही उसने एक पुराने पियानो को ध्वनि देते सुना। चीखें गूंथी गई हवा में गूंथी जा रही थीं। आर्यन को बर्फबारी की आवाज़ सुनाई दी, लेकिन उसके आसपास कोई नहीं था। पिछले दिनों के दुर्भाग्यशाली ग्राहकों के भूतों की कहानियां आर्यन की खाली आत्मा को भी सताने लगीं। एक भूत ने उससे कहा, तू हमारे बीच में आ गया है, अब हम सभी मिलकर एक हैं। आर्यन की चीख आसमान तक पहुंची, लेकिन उसकी आवाज दिन से दिन बूंदों में गुम हो गई। भूतिया अंडरवर्ल्ड ने उसकी रूह को समाहित कर ली, और वह भी एक अनवांछित आत्मा बन गया।